पवन सिंह जी के चाचा जी का फ़ोन, जिनका नाम है अजीत सिंह।
नमस्कार दोस्तों, मैं Bihari babu Hemraj. तो दोस्तों आज मैं बैठा हूँ मंगलम स्टूडियो और यहाँ पर मुझे मिल गए हैं म्यूजिक डायरेक्टर गौरव जी। गौरव जी एक ऐसे डायरेक्टर हैं कि मैं आपको बता दूं, पवन सिंह के और रितेश पांडे जी का भी गाना को बहुत ही अच्छे से और एक ब्यूटीफुल में म्यूजिशियन दिए हैं जो बहुत ही अच्छा लगा और मुझे बताएं। और पवन सिंह के जो दादाजी हैं उनके बारे में भी गौरव जी ने बताए हैं। तो नमस्कार भैया गौरव जी, तो आपको Bihari babu Hemraj चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्कार,
तो गौरव जी, सबसे पहले आप मुझे बताइए कि आप कहाँ से स्टार्ट किए म्यूजिक को, आपके माइंड में कब आया कि मुझे म्यूजिक डायरेक्टर बनना चाहिए?
thank धन्यवाद। एक्चुअली uh, मैं लगभग 2003 में मैंने सिंगिंग uh, में अपना करियर स्टार्ट किया था और uh, 2003 के बाद मैंने काफ़ी समय तक uh, गाना गाया।
हम्म, हम्म,
उसके बाद uh, मुझे धीरे धीरे गाने से इंटरेस्ट हटा और इसमें इंटरेस्ट जो है साउंड इंजीनियरिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट होना शुरू हो गया। तो मैंने अपना खुद का एक स्टूडियो खोला और जिसका नाम था अपना डिजिटल रिकॉर्डिंग स्टूडियो, हाजीपुर में उसको खोला, रामजीवन चौक पे।
वो कहाँ पर खोले थे? जी जी।
तो एक साल मैंने वहाँ पे बहुत गर्दा मचाया और काफ़ी सॉन्ग, लगभग ढाई सौ प्लस सॉन्ग्स जो हैं वहाँ से रिकॉर्ड और रिलीज़ हुए।
हम्म हम्म।
उसके बाद चूँकि हाजीपुर मेरे घर से थोड़ा दूर पड़ता था, इस वजह से मैं महनार का रहने वाला हूँ, तो मैंने महनार वैशाली ज़िला में, तो मैंने महनार में फिर अपना उस स्टूडियो को ट्रांसफ़र किया और उसका नाम रखा एल्बम रिकॉर्डिंग स्टूडियो।
हम्म हम्म, अच्छा अच्छा।
वहाँ मैंने काफ़ी गर्दा मचाया, लेकिन फिर लॉकडाउन आ गया, जिस वजह से मैं दो महीने बैठ गया लॉकडाउन में, सब कुछ बंद था।
हम्म
अचानक से मुझे पवन सिंह जी के चाचा जी का फ़ोन, जिनका नाम है अजीत सिंह, बहुत ही सम्मान करता हूँ मैं उनका, तो अजीत जी अजीत सिंह जी का फ़ोन आया और बोले कि बेटा तुम आ जाओ, मेरे घर पे आ जाओ, हमने एक नया स्टूडियो डाला है घर पर।
हम्म हम्म, मैं भी सम्मान करता हूँ आपका। हम्म
तो मैं चला गया वहाँ पे। वहाँ पे गया तो क्यूबेस टेन पर काम हो रहा था वहाँ पे, और क्यूबेस टेन जो है उसके ऑपरेटर्स बहुत कम हैं यूपी बिहार में, तो मुझे आता था ये काम।
हम्म
तो मैंने वहाँ पे रह के और काफ़ी बड़े बड़े सिंगर्स का मैंने रिकॉर्डिंग लिया, जिसमें अंकिता सिंह जी हैं, जिनका पवन भैया के साथ साड़ी पर का फ़ोटो आया था, दीपक तिवारी जी हैं जो अपने आप में एक बहुत अच्छे कलाकार हैं, उनके कई सारे सॉन्ग्स जो हिट हुए, नंबर ब्लॉक हमर कई देबू जान हो दिल से ब्लॉक कैसे करबू, ये सब गाना मैंने किया।
हम्म
उसके बाद पवन सिंह जी के भाई जो सतीश जी हैं, उनका गाना, जो अजीत सिंह चाचा जी के का लड़का हुआ है, उनका गाना, पवन सिंह जी भैया के दिल के काफ़ी करीब ऋतिक सिंह जी, उनका गाना मैंने रिकॉर्ड किया, मिक्स किया देवी गीत।
अच्छा, प- पवन सिंह का भी कोई भाई है कि पवन सिंह पे सिर्फ अकेला है?
पवन सिंह जी दो भाई।
अच्छा, एक छोटा भाई भी अभी जल्दी में कहीं पटना में आए थे रिकॉर्डिंग करने के लिए, शायद ऐसा वीडियो वायरल हुआ था उनका।
तो देखिए, मैं तो उनके घर पर रहा हूँ, उनकी माँ मुझे बहुत प्यार करती है और उनके भाई जो हैं वो मुझे बहुत प्यार करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म
रानू भैया नाम है उनका, पी आर एस फिल्म्स जो हैं वो हैंडल करते हैं वो।
हम्म।
और मैं लगभग काफ़ी दिन रानू भैया के साथ में रहा हूँ, उनके घर पर ही रहा हूँ और उन्होंने मेरी बहुत ही अच्छी खातिरदारी करी है, खुद के हाथ से बना के खाना मुझे खिलाया है और बहुत प्यार करते हैं छोटे भाई से मतलब बढ़ के।
हम्म। हम्म।
और चाचा अजीत सिंह जी जब भी आते हैं, चूँकि वो जोकहरी वाले घर में रहते हैं, तो मारुति नगर में जब भी रिकॉर्ड कराने के लिए आते थे तो बहुत मुझे बहुत मानते हैं।
हम्म
और उनके जो उनका जो बेटा है वो उनका नाम सतीश जी है, वो भी बहुत अच्छा गाते हैं।
हम्म।
और फिर जो उनके एक और एक पवन भैया के एक और भाई हैं, अपने नहीं हैं, चचेरा भाई ही हैं, जिनका नाम ऋतिक सिंह है। आ, मुझे लगता है पूरे घर में सबसे ज़्यादा वो उन्हीं को प्यार दुलार करते हैं। रानू भैया का एक लड़का है प्रदुमन, तो आ, ये सभी काफ़ी, मैं वहाँ से छठ पर्व में घर पर आया था और उसके बाद मुझे रितेश पांडे जी के यहाँ जाना पड़ गया बनारस में।
हम्म। हम्म।
उनके होली के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रिकॉर्ड किए हमने लाइव आरब में, जीत स्टूडियो में आके हमने अंजनी भैया के साथ मिलके म्यूज़िक कंपोज़ किया, लाइव म्यूज़िक, और उसके बाद वहाँ जाकर उनका रिकॉर्ड किया। उसके बाद दिलीप सिंह भैया का कॉल आया और बोले कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं इस फील्ड में, हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत है।
हम्म।
और चूँकि ये मेरे घर के पास था, इस वजह से मुझे ये एनवायरनमेंट अच्छा लग गया कि चलो मैं सप्ताह में या महीने में एक दो बार घर जा सकता हूँ।
अच्छा, नज़दीक होता, अच्छा लगा। मतलब हाजीपुर से आप यहाँ से आप आ सकते हैं, क्योंकि बहुत ही नज़दीक, मतलब गंगा वो पार चल जाइएगा तो हाजीपुर हो जाता है।
जी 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 बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
तो दोस्तों आप इस मौका को दोबारा मत छोड़ें, क्योंकि सारे चीज़ इन्हें डिटेल में बता दिए हैं गौरव जी, किनके साथ म्यूजिक बनाया, और ख़ास करके पवन जी का तो उनके घर का पूरा हिस्ट्री आप बता दिए हैं।
जी बिल्कुल।
तो इतना सारा इतने अच्छे म्यूजिक दिए दिए हैं, तो आप लोग भी मंगलम स्टूडियो में आप आइए और गौरव जी से म्यूजिक को बनवाइए, जो बहुत ही अच्छे देते हैं। और इस तरह से हम आपसे जुड़े रहेंगे और हम भी इन गौरव जी से जुड़े रहेंगे और पवन सिंह का हम घर और उनके भाई सारे लोग से हम मिलेंगे और Interview भी हम आपको धीरे धीरे दिखाते रहेंगे, जो मुझे सपोर्ट करेंगे गौरव जी, है ना?
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और अच्छा तो ठीक है, तो लास्ट में हाँ।
और हम लोग चूँकि मैं कंपोज़ भी करता हूँ, तो मैंने कई सारे कंपोजिशंस जो हैं वो दिए।
अच्छा अच्छा। हम्म।
वेव चैनल से भूल गई का ये मेरा बेहद ही खूबसूरत कंपोजिशन था। और इस स्टूडियो के लिए एक गाना हमारा फिल्म में जा रहा है, मेरा मेरा कंपोजिशन।
हम्म। जी जी।
मैं चाहूँगा कि दो लाइन उसका मैं गुनगुनाऊँ।
हाँ हाँ, गा दीजिए, गा दीजिए।
अच्छा, कौन उसमें हीरो कौन है जो भोजपुरी फिल्म के हैं?
उसके जो आ, ये सभी अभी प्रोटोकॉल्स है, ये शेयर नहीं कर सकते।
अच्छा, शेयर नहीं किया जा सकता, अभी दिलीप जी ने अभी बताए हैं।
<laughs> और ये कंपोजिशन मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताता हूँ कि ये कंपोजिशन कैसा लगा, आप लोग ज़रूर प्यार आशीर्वाद देंगे। ये इस तरह का है, मैं गा रहा हूँ इस गीत को कि जब छन से छनक जाता पहुआ के तोहरी पायल, जब छन से छनक जाता पहुआ के तोहरी पायल, कातिल बनल नजरिया, कातिल बनल नजरिया, कई देला दिल घायल, जब छन से छनक जाता पौआ के तोहरी पायल।
बहुत ही अच्छा, इतना अच्छा जो संगीत है, जो माँ सरस्वती माँ का देन है, जो बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा।
<laughs>
गौरव जी, आपसे मिलकर मुझे बहुत, आप मुझे इम्प्रेस कर दिए हैं। <laughs>
शुक्रिया आप सभी लोगों का।
तो लास्ट में और कुछ बोलना चाहते हैं आप हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उनसे?
हाँ बिल्कुल, मैं आप सभी लोगों से यही कहना चाहूँगा कि ये जो चैनल है इसको आप सभी लोग सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस पर एक से एक लेटेस्ट न्यूज़ फिल्म जगत से, भोजपुरी गीत संगीत की दुनिया से आ, आता रहेगा, अश्लील मुक्त आता रहेगा, ये मैं आपको वादा करता हूँ, गारंटी करता हूँ। और एक अनुरोध ये भी करूँगा कि आपका भाई गौरवजीत सिंह अभी फ़िलहाल मंगलम रिकॉर्डिंग स्टूडियो में है, तो मुझे जानने वाले जितने भी लोग हैं और जो ना जानने वाले भी लोग हैं वो सब भी मंगलम रिकॉर्डिंग स्टूडियो से जुड़ें। और जिन्होंने मेरे साथ काम किया है वो तो हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड हैं, वो तो आ ही रहे हैं।
हम्म।
जिन्होंने मेरे साथ काम नहीं किया है उनसे गुजारिश करूंगा कि एक मौका अवश्य दें, बहुत खूबसूरत काम होगा, इसकी पूरी मैं गारंटी लेता हूँ। Because चूँकि हम लोग सब कुछ नहीं बता सकते, एक हलवाई जो होता है तो उसकी रेसिपीज़ क्या होती है वो शेयर नहीं करता है कि भाई अब वो बता दे बता देगा तो दुनिया भी बनाने लगेगी, उसी तरह के घर में बनना शुरू हो जाएगा।
हम्म। बनाने लगे।
तो हमारे पास जो टेक्नोलॉजीज़ हैं ये सारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं। एक चीज़ है जो हम आपको दिखा नहीं सकते, ये सीक्रेट रेसिपी है हमारी। आप ऊपर में हमारा देख रहे हैं, हमारा जो साउंड कार्ड है मोटो का एट प्रो एट प्री ई एस है। आप समझ सकते हैं कि फरवरी इक्कीस तारीख को ये लॉन्च किया है, ये मार्च महीना चल रहा है, जर्मनी से ये आया है। माइक जो है वो हमारा न्यूमन का बहुत ही खास क्वालिटी का माइक है।
गिना चुना ही है। और अगर आपको डाउट हो तो जो मैं ये चीज़ें बता रहा हूँ इसको एक बार गूगल में आप सर्च करना, वो आपको बताएगा कि इंडिया में कितने पीसेस बिके हैं, तो आपको पता चलेगा कि इंडिया में ये वन पीस बिका है और हम खुश नसीब हैं कि वो वन पीस हमारे पास में।
क्या नाम है उसका फिर से बता दीजिए।
ये मोटो प्री ई एस है, ठीक है।
अच्छा।
आप देख सकते हैं हमारा जो साउंड क्वालिटी जो है, आप जब भी किसी स्टूडियो में जाते हैं, भले ही एट इंच का ही लगा होता है यामाहा का, तो आप बैठ के जब सुनते हैं तो वो इतना ज़्यादा मारता है आपके कान में कि सिंगर तो छोड़ दीजिए, रिकॉर्डिस्ट जो है वो पागल हो जाते हैं। यहाँ बैठ के सुनने वाले या राइटर जो गवाने वाले तो उनको कान में लगता है। जब मिक्स करते हैं हम लोग को बहुत बहुत देर साउंड के साथ होकर गुजरना पड़ता है। एक गाना हम लोग मिक्स करते हैं तो कम से कम उसको सौ बार सुनते हैं। उसको जब तक नहीं सुनेंगे ज़्यादा से ज़्यादा तब तक वो ढलेगा नहीं, तब तक हम अपनी क्रिएटिविटी या कुछ इनोवेशंस नहीं कर पाएंगे उसमें। हमको ज़्यादा सुनना पड़ता है, तरह तरह से हम लोग सुनते हैं, बॉक्स में बजा के, हेडफोन में बजा के, फ़ोन पर बजा के, होम थिएटर पर बजा के, तब जाके सेटिस्फैक्शन मिलता है कि हाँ अब ये गाना जो है वो जब पब्लिक के बीच में उतरेगा तो ये स्वादिष्ट लगेगा। तो इस वजह से बॉक्स की भी क्वालिटी जो आप देख सकते हैं, एडम ऑडियो का हमारा जो बॉक्स है, इस बॉक्स के बीच में आप 24 घंटा भी गुजारेंगे फुल साउंड पर बजा के, तो आपको थोड़ा भी एहसास नहीं होगा कि हाँ इसने मुझे कुछ हर्ट किया है या मेरे दिमाग पे कुछ असर पड़ा है। बहुत ही मीठा क्वालिटी जो है वो बनता है।
तो दोस्तों सारा को सारा मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक कॉन्टैक्ट नंबर भी मैं नीचे दे दूंगा। मंगलम स्टूडियो में आप आइए और गौरव जी से ज़रूर आप एक बार म्यूजिक बनाइए। तो चलते हैं, मिलते हैं आगे एक अच्छे से वीडियो के साथ।
ज़रूर ज़रूर, धन्यवाद।
Bye bye.